वो भी दुश्मन के निगरानी के साथ देखने पेहब उसुग है पर बहुत भी जान्यवा होगी होगी होगा यहाँ एक हरा पत्ता तक नहीं होता पूजाई के साथ ऑप्जिन की घर्ति मात्रा के कारण सास लेना तक मुश्किल हो जाता है तब शुब गोती है एक जवान के पॉशल की परिक्षा जो परिक्षा से अधिर अपनी जान बचाते हुआ अपनी प्यूती में ठाना होता बहुत बढ़ी मुश्किला सी यह पानी तो क्योंकि जहाँ सेख भी जंकर पत्त की गेश जैसा सक्त हो जाए प्यास बुशानी के ज़िए जब जब की जाती है वही अपनी पेट्रोलिक के दौरान वर्ग के रीजे मौजूद पहाड़ी नालों को चिंद्र कर लिया जाता है ज़रूरत पढ़ने पर इसी कपनी इस्तमाल किया जाता है जितने भी नाले बगयाना है जो कि स्वो से डख जाते हैं तो उस जगा पर हम एर मार करके रखते हैं ताकि वर्ग को वहां से हटाये जाए एक जगा पार पूरा क्यों आप वाटर सोर्स के लिए एक जगा बनाए जाए एक स्ट्रेलाइस टेवरेट होते हैं जिसको प्यू जो कि परफानी नाला है जो कि यहां से पीने का पानी हो सकता है अगर आप कर देखें जिसनो का सुनो का जित्रमी बड़को पिगला हुआ है वही पानी आता है उसी तो हम क्या बोलते हैं जो कि बढ़ भानी नाला हाला कि बढ़ को पिगला कर पी रेना उद्रा भी सगल नहीं जिस केमिकल का इस्तेमाल पानी को स्वच्च करने के लिए पिया जाता है वो लंबे समय तक प्रयोग के कारण अलसर बन सकता है है जो पानी को प्यूरिफाय करने के लिए जो उसमें टाब्लिक्स मिलाई जाते हैं उसे इवेंचली अगरा बहुत दिनों तक स्नों को मिल्क करके पी रहे हैं तो उसमें अंसर के बहुत के सब्सक्राइब करें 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 कि इसमें आपको कश्ची का उसर होने के काफी जादा चांसे होते हैं वे उसको डाइम से पिशेंट को इवेक्विट नहीं किया तो यह चलता करश सकता है सबसे अगुत बात यह है कि जवान से लेका जेंटलता इस प्रशिक्षार में बाहर हो लें और पढ़ने पर एक शमता के अंसार कारें कर सकते हैं कि हर परिस्थिती में लड़ाई का तरीका कुछ अलग होता है हर परिस्थिती में अगर बोलिया चलानी है तो उसका तरीका अलग होता है पहाड़ों में अलग संतल भूमी पे अलग जंगलों में अलग अब अगर यहां पर बर्फ है तो यहां परस्थित अबल तो आप यह देखते हैं कि जो इनका पहनावा है जो क्यमोफ्लाज है इनका वह सफेर होता की वर्ट में मिल जाए दूर से और कोई देखने की कोशिश करें तो आपको बिल्कुल लिए गुल जा रहे हैं इसमें अब इस परस्थितियों में आप स्कीज को लिये हुए यह किसी सहारी को नह कि यहां पर संघर्ष सीपिकinging कि तरह कि सके सीफ को पहנה कि इस हततesteem को जाती है कि कि जो को निगाहे मोती है जो पूरी कर से देखती है कि इस सपेद से कि विद्यान करता है कि जिन्दा रहते हैं कि हवाओं और ऑप्सिजन कस्तर्प इस प्रदिशन से कम नहीं पूना चाहिए इंकि अधर यसा हुआ तो सबुछ दूंदना में जड़ेगा सर्चक्राने जड़ेगा दिमार सुद्र हो जाएगा धीरे धीरे इंसान प्रें हैमरिज या ओमा जैसी स्कृति में पहुच जाएगा लेकिन जिन्दाबाद में लिफ्तान के लिवीर और जिन्दाबाद योग की अग्री उच्छा शक्ति जो हजारों पीर उचाई पर दुश्मन को तबीर अलकाते रहते हैं जब हवाय वर्ट पर जम जाती है और ऑक्सिजिन का लेवल 10 से नीचे चला जाता कि तबीर पहारों को अपने चक्तानी वस्रों से पुचलते हुए आगे दोड़ते चले जाते हैं जब दात्मान सुर्णी के 50 विभी सेल्सियत से भी नीचे चला जाता कि इस दात्मान के अधर कुछ सेकंड पोविशनी का फुर्णी सा पुला हो जाए तो वो हमेशा को यह देगार में जिक्ता है लेकिन इन फिर पहादूरों ने खुद की मिट्टी को जाने कैसे इतना मजबूद कर लिया है कि दुश्मन की आहत पाते ही लोहे की पंदू के ह हाथों उठामे पेर थर्फ इसकी और दौर लगा देंगे फिर तात्मान माइनिस बचास विद्री सेल्सियस हो या उससे भी जाता है उसी के दौरान सवाइनल टेक्नीक सिखाई जाती जिसका सीधा अर्थ होता है सीनत संसादूनों का इस्तमान तह दिनों से ज्यादा गु दिन का राशन दे जाते हैं लेकिन काम तो सिक ज्यादा हो सकता है ज्यादा देर आप सकते हैं तो क्या करें खाना इसमाटर प्रॉटिव परस्तूंचा उसका काम है कि अपने टास्कों कॉम्टीट करता है चाहिए तीन दिन निकार राशन अगरो कैवी तर रहा है वो चार लेकिन दो क्लानिंग जो की एक लाटी की है वो प्लानिंग कभी भी विलब नहीं होनी चाहिए कि हम तीन दिन के पेट्रॉन को कि अधिन दो कर दिया जाता है कि विज्ञान के मानकों को थ्वस्त करके अपनी पर दिद्रत करता लेका उस दोरानिंग से तोरान हो सकने वारी हाई और च्ट्यूज बीमारियों से सचेटर नियों पर दिन का अभ्यस्त बना लिया जाता है जो सोजर्स करते हैं उनको जो इंजरीज का जो सामना करना पड़ता है वो को से लेके जिजी जो होती है जैसे कि चिल बलेग और स्वार्टी के रिया फॉस्ट बाइट स्नो ब्राइनेस इसके अलावा जो इंजरीज जो फॉस्त के अंदर इंको रोटी में देखने को मिलती हैं वो हैट से लेकर होती हैं जैसे कि हैल्ट टूट पर्मोनर एडिमा एकुट मॉंटे सिक्नेस हैल्ट टूट सरीप्र लिए जहां भी बर्फ पड़ती है वहां पर अगलांज का खत्रा होता है दरसल कई दफार की तरफ से वर्णिंग भी जाती है कि आवनाज है लेकिन व अपनी हिफाज़त को अपनी सुरक्षा को भूल कर और उसके बाद एक सर्च वर्षी ऑपरेशन के लिए निकलते हैं जो बहुत ही जटिल बहुत ही कटिल होता है और बहुत ही टेक्निकल भी होता है इसके साथ एक आवलांज रेस्क्रीम इस तरीके से काम करती है वह यहां कर दिखाने की कोशिश हो दिया जाता है वो इस तरह करता है कि आपको दल्टी की पुर्जाइश पिल्कुल की नहीं है इस पर प्रक्राइश जाके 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 दर्थ की ऐसी तस्वीरें दे गया था जिन पर पूरे तेश की आँखें नम पूरे 2017 की शुवाद में जन्वर कुरेश रेस्क्यू आपरेशन पर गई ती के सदस से हमें इसी हौज मेरे पर कि हमारे जवानों से दुश्मनी ऐसी रहती है कि वकद वकद पर आए अबलांच में हम अपने जवानों के खुते रहते हैं गुल्बद में एक मेजर कुरेश में चौड़क माच्छिन सेक्टर पाँच जवानों की समाधी कि इंस खलन में बन गहीं तो हजार सफना जाकर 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 यह दुखर हाथसा फिर से खाउ खरी कर गया आपकी ठीप अभी हाल में इंवाल थी गुरीज में जो आवनांच ता उसके बाद रिसकी ऑपरेशन्स में मैं समझना चाहती हूं कि क्या मतलब होता है इसका कितना समय लगा आपको आपकिस तरीके से जाके कैसे किया था